जब हम लोगों का जो क्रेडिट कार्ड है अगर लो CiBil Score पे अप्रूव होता है तो काफ़ी खुशी मिलती है। दोस्तों ये हमारे भाई हैं और इनका कार्ड जो है सात वर्किंग दिवस में अप्रूव हो गया सात सौ तिरालीस CiBil Score में, और इन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। तो Sbi Bank अभी कार्ड दे रहा है और आपको कुछ उपाय बताऊंगा, अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको कार्ड मिल जाएगा। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो SBI card है, आपको पता है कि अभी इस टाइम काफ़ी लोगों का जो कार्ड है अप्रूव हो रहा है। आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा था, अभी मैंने इसके पहले करीबन पाँच छः वीडियो बनाए थे SBI card के ऊपर, जो कि काफ़ी लोग कार्ड अप्रूव हुआ Without Income Proof का। इनका भी कार्ड अप्रूव हुआ, बट इनके CiBil Score में कोई फालतू एक्टिविटी नहीं है। दोस्तों हम लोगों का जो कार्ड होता है अक्सर डिक्लाइन क्यों हो जाता है? अगर डिक्लाइन नहीं होता है तो लिमिट उसमें कम दिया जाता है, ऐसा क्यों होता है? ये सवाल काफ़ी लोगों के मन में है, इसका जवाब मैं काफ़ी वीडियो में दे चुका हूं कि जब भी आपके सिबिल में कोई ऐसा एक्टिविटी पाया जाएगा, ओवर ड्यू चार्ज, आपका लोन कंप्लीट हो गया, एक्टिविटी शो कर रहा है, पे लेटर यूज किया, पर्सनल लोन का एंट्री आ रहा है, आपने कोई लोन के लिए अप्लाई किया उसकी इंक्वायरी आ गई, आपने एक जगह अप्लाई किया और इंक्वायरी चार आ गई, तो ये सारे जो होते हैं प्रॉब्लम, ये आपके लोन और क्रेडिट कार्ड के लिए काफ़ी नुकसानदायक होते हैं। जब आपका CiBil Score की जो हिस्ट्री है अगर वो क्लियर रहती है तो आपको दिक्कत नहीं होता है और आसानी से आपको लिमिट अच्छी मिल जाती है। दोस्तों अभी आप देख रहे हैं जैसे कि HDFC bank हो, चाहे एक्सिस बैंक हो, चाहे अदर बैंक भी हो, दोस्तों अभी क्या है, सबको लिमिट मात्र दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, हाई लिमिट किसी को मिल ही नहीं रहा है। क्यों? आपको पता है बैंक कभी भी आपको अगर कार्ड देगा तो बैंक इतना सोचता है कि आपका जो हिस्ट्री है, आपके ऊपर ज़्यादा लोन है, तो बैंक हमेशा आपको कम ही लिमिट देगा। पेमेंट करोगे, अच्छा रिकॉर्ड बनाओगे तो ऑटोमेटिक लिमिट इंक्रीज होगा। बट जस्ट मैंने आपको अभी बताया कि अगर आपके सिबिल में कोई ऐसा एक्टिविटी रहेगा तो आपको लिमिट कम मिलेगा, कार्ड अप्रूव हो जाएगा और नहीं तो डिक्लाइन हो जाएगा। दोस्तों मैं अपने वीडियो के माध्यम से आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चाहे किसी बैंक का कार्ड अप्लाई करें, कोई भी आपका लोन अगर एक्टिवेट है, पेमेंट कर दिया है, तो उसको आप थोड़ा सा सीरियस लेके जिस कंपनी से लोन चल रहा है आप उन्हें रिपोर्ट करें, आरबीआई को ईमेल करें बार बार। कैसे आपका समाधान नहीं होगा? बैठे ना, जब आपका लोन जो एक्टिवेट है, जब वो क्लोज शो कर देगा स्टेटस, जब भी आप कभी लोन कार्ड अप्लाई करते हो तो जो कंप्यूटर सिस्टम होता है, जो लर्निंग मशीन होती है, जब वो ट्रैक करेगा आपके पूरे डेटा को, तो वहाँ पे उसे अगर आपका सिविल हिस्ट्री अगर एकदम क्लियर दिखेगा तो ऑटोमेटिक आपको गुड या स्टैंडर्ड कैटेगरी में लाके खड़ा कर देगा। जो बैंक की गाइडलाइंस है उसके बिहाफ पे आपको कार्ड अप्रूव होकर मिल जाएगा। जब आपके हिस्ट्री में कोई दिक्कत रहता है तो आपको लिमिट कम मिल जाता है, आप बाद में बोलते हो लिमिट कम मिला। काफ़ी लोग कमेंट करते हैं कि भैया मेरा कोई सिबिल नहीं है, मुझे हाई लिमिट मिल गया, कार्ड अप्रूव हो गया। क्यों मिल गया? कभी-कभी जो है बाय डिफ़ॉल्ट आप कभी भी किसी बैंक में आपका अकाउंट है, अच्छा मेंटेनेंस किए हो, तो बैंक ये देखता है कि ये पर्सन काफ़ी टाइम से मेरे संग जुड़ा है, उसे लिमिट बैंक देता है। अभी आपने कल के वीडियो में देखा होगा कि हमारे एक व्यूवर्स हैं, उनका HDFC bank में कार्ड अप्रूव हुआ विदाउट किसी CiBil Score का, बट लिमिट कम मिला, मात्र पंद्रह हज़ार। अब पंद्रह हज़ार लिमिट जो है उनके लिए कम है। क्यों कम है? पंद्रह हज़ार लिमिट एक प्रकार से उतना खास नहीं है। दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको SBI card लेना हो, चाहे कोई भी कार्ड लेना हो, जितना हो सके अपने सिविल से फालतू का जो गलत इंक्वायरियां हैं, जो फालतू लोन है, उसे क्लोज करवाएं। मेरा विश्वास करें आपको कार्ड जरूर मिलेगा। आप याद करोगे मेरी बात को तो आप समझ चुके होंगे। अगर आपको SBI card apply करना है तो आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई करें, कार्ड आपको मिल जाएगा। जहां पे आपको Income Proof का डिमांड किया जा रहा है वहां पे बैंक का स्टेटमेंट अपलोड करें। आपके अकाउंट में कुछ पैसा रिसीव होता दिखे और आपके अकाउंट में जो है ऐसा नहीं है कि एक रुपये दो रुपये का ट्रांजैक्शन दिखे, बड़ा अमाउंट अगर आपके अकाउंट में शो करेगा तो कार्ड आपका जरूर अप्रूव होगा, क्योंकि बैंक हमेशा जो है आपके इनकम को ट्रैक करता है। कुछ इनकम तो आना चाहिए, अब इनकम ही नहीं आएगा तो बैंक कहाँ से देगा। तो आप इस तरीके से ऑफिशियल साइट से अप्लाई करें, आपको मिल जाएगा। गांव का पिन कोड अगर आपका है आधार कार्ड में तो सिटी का डालो, कोई दिक्कत नहीं है, कार्ड आपका अप्रूव हो सकता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक कर देना, उसमें शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।